है so what is up lovely peoples, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। Technical Bhopal की एक और न्यू फ्रेश वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। मैं मनीष शर्मा। गाइस जो आज की वीडियो में अपन बात करने वाले हैं हीरो ग्लैमर 125 सीसी BS6 गाड़ी के बारे में। मेरे पास कमेंट आया था मोस मेहर भाई का, उन्होंने मुझसे पूछा था भाई हीरो ग्लैमर ASFS कब आने वाली है, इसकी लॉन्चिंग कब होगी। तो मेरे भाई लॉन्च हो चुकी है एंड इसका जो नाम है वो है हीरो ग्लैमर 125 BS6, क्योंकि इसके अंदर के इंजन को पूरी तरीके से BS6 में कन्वर्ट कर दिया गया, तो ASFS को हटाकर इसके अंदर न्यू टेक्नोलॉजीज अपग्रेड कर दी गई है, जो कि ये नो सेंसर्स एक्सेंस टेक्नोलॉजी इस गाड़ी के अंदर अपग्रेड करी गई है। तो उम्मीद करता हूँ आपको जो क्लैरिफिकेशन हो गया होगा, आपने जो क्वेरी मुझसे पूछी है कि इसमें जो है एक्सेंस की टेक्नोलॉजी मतलब कि नो सेंसर्स इस गाड़ी के अंदर अपग्रेड करेगा हैं इंजन में, इंजन को जो एक डायरेक्शन मिलता रहता है कि कितना फ्यूल गाड़ी को जो है चाहिए एट मैक्सिमम पावर। अब बात करते हैं इस गाड़ी के अंदर आपको क्या क्या अपग्रेडेशन देखने को मिलने वाले हैं हीरो ग्लैमर के अंदर, किस तरीके से ये गाड़ी जो है पुरानी गाड़ी से पूरी तरीके से चेंज है, इनका पिकअप कितना बड़ा है, इसका पावर कितना बड़ा है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो में बहुत ज़्यादा मजा आएगा। हीरो ग्लैमर न्यू इंजन के साथ आती है, जो कि 125 सीसी का F I B S six engine. अगर मैं इसका आपको मेन इंजन का आपका डिस्प्लेसमेंट बताऊं तो इसका इंजन का डिस्प्लेसमेंट है वो है 125 सीसी का। वहीं पे इसका जो mileage क्लेम कर रही है कंपनी वो कर रही है 55 किलोमीटर पर लीटर का। इसके अंदर जो इंजन आता है वो मिलता है आपको air cooled 4 stroke single cylinder engine. इस गाड़ी के अंदर आपको किक और सेल्फ दोनों ही अवेलेबिलिटी अवेलेबल की गई है। इसका जो मैक्सिमम पावर है इंजन का वो है 10.87 PS का एट 7500 RPM। वहीं पे इसका जो मैक्सिमम टॉर्क जनरेट ये करती है वो करती है 10.6 न्यूटन मीटर का एट 6000 RPM। वहीं पे आपको इसमें फ्रंट में डिस्क अवेलेबिलिटी रहेगी एंड फ्रंट में आप ड्रम में भी ले सकते हो, प्राइस डिफरेंस रहेगा, प्राइस मैं आपको आगे बताऊंगा। रेयर में आपको दोनों में ही ड्रम देखने को मिलेगा, डिस्क एज वेल एज आपके ड्रम में। यहाँ पर अगर ब्रेकिंग सिस्टम की बात करूँ तो IBS इसके अंदर मतलब कि इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम अवेलेबल है। इसके अंदर आपको इंजन में i3S technology भी देखने को मिलेगी, जिसमें आप रेड लाइट वगैरह पे या तो खड़े होते हो तो जब आपको जो है फ्यूल की बचत बहुत ज़्यादा देखने को मिलने वाली है गाड़ी के अंदर। वहीं पे इसका जो फ्यूल की बात हुई है तो इसकी फ्यूल कैपेसिटी आपको जो है देखने को मिलेगी 10 लीटर्स की, जो कि एक अच्छी खासी आपकी कैपेसिटी है। आप अगर बात करो इसके बॉडी टाइप जैसे कम्यूटर बाइक्स में तो 10 लीटर इज़ सफिशिएंट. वहीं पर बात करें यहाँ पर फ्यूल सप्लाई की तो यहाँ पर आपको FI देखने को मिलने वाला है। वहीं पर कार्बोरेटर पूरी तरीके से डिसकंटिन्यूड कर दिया गया है BS4 इंजन्स के साथ। BS6 में आपको FI technology देखने को मिलेगी, जहाँ पर आपको कार्बोरेटर नहीं देखने को मिलेगा। वहीं पे बात करें इंजन के गियर बॉक्स की तो यहाँ पर आपको 5 स्पीड का गियर बॉक्स देखने को मिलेगा। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो ओवरऑल गाड़ी का लुक इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में बहुत ही अच्छा आता है एंड पहले से बहुत ज़्यादा रीडिज़ाइन गाड़ी को कर दिया गया है। ऊपर से पूरा का पूरा एक्सटीरियर एंड आपका ओवरऑल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पूरी तरीके से एक रीडिज़ाइन के साथ आता है। वहीं पे स्पीडोमीटर आपको अभी भी एनालॉग देखने को मिलेगा, वहीं पे ट्रिप मीटर, ऑडोमीटर आपको जो है डिजिटल देखने को मिलेगा एंड फ्यूल गेज आपको अवेलेबल है।
गाड़ी का ओवरऑल लुक काफ़ी अच्छा है। हेडलाइट्स की बात करें तो आपको हेलोजन देखने को मिलने वाला है फ्रंट में, वहीं पर रेयर में आपको टेल लाइट्स में आपको आपका एलईडी देखने को मिलने वाला है। साइड टर्न इंडिकेटर्स में भी आपको हेलोजन प्लेसमेंट करी गई है, यहाँ पर आपको एलईडी वाला कोई फीचर नहीं है, बट ओवरऑल गाड़ी का जो अपीयरेंस है वो बहुत ही अच्छी लगती है। वहीं पर बात करते हैं यहाँ पर हम नीचे आते वक्त, तो यहाँ पर आपको फ्रंट में जो सस्पेंशन मिलता है वो आपको मिलता है टेलीस्कोपिक हाइड्रोलिक शॉक अब्जॉर्बर। वहीं पे टायर जो इसके अंदर लगा गया है फ्रंट में वो है 80 बाय 118 का टायर। वहीं पे ये आपको जो है ट्यूबलेस टायर देखने को मिलेगा कंपनी की ओर से। वहीं पे अब मैं बात करूं इसके ओवरऑल बॉडी की, तो यहाँ पर आपको एक मस्कुलाइन टाइप की बॉडी देखने को मिलती है जो कि पुरानी ग्लैमर से थोड़ी सी कोरिलेट में मुझे लगती है। जहाँ तक देखने में आप मुझे अपना जो है राय ज़रूर से कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ओवरऑल जो आपका बॉडी ग्राफिक्स इस पर करे गए हैं वो बहुत ही ज़्यादा जो है गाड़ी को इन्हेंस्ड कर रहे हैं एंड डिज़ाइन इसमें बहुत ज़्यादा इन्हेंस कर रही है गाड़ी के बॉडी ग्राफिक्स को लेकर। गाड़ी के जो बॉडी ग्राफिक्स है उसमें जो है जो गाड़ी के बॉडी ग्राफिक्स की डिज़ाइन है वो बहुत ही ज़्यादा इन्हेंस्ड कर रही है गाड़ी की अपीलिंग को। वहीं पे बात करें इसके ओवरऑल लुक की, तो बहुत ही गाड़ी का ओवरऑल लुक अच्छा है। पिलियन एंड राइडर के लिए बहुत ही कंफर्टेबल सीट्स इसमें प्रोवाइड करी गई हैं। वहीं पर हमने राइडर एंड पिलियन के जो है कंफर्ट की बात करी तो यहाँ पर रेयर में आपको फाइव स्टेप का एडजस्टेबल हाइड्रोलिक सस्पेंशन देखने को मिलने वाला है, मतलब कि शॉक अब्जॉर्बर यहाँ पर आपको बैक में रेयर में मिलने वाला है। वहीं पर रेयर का जो आपका साइज़ है टायर का वो मैं आपको बता देता हूँ, नब्बे बाय नब्बे अट्ठारह का, मतलब कि नाइन्टी बाय नाइन्टी एटीन का आपको ट्यूबलेस टायर देखने को मिलने वाला है। वहीं पर अगर आप गाड़ी को डिस्क वेरिएंट में लेते हो तो यहाँ पर आपको फ्रंट ब्रेक का डायमीटर देखने को मिलेगा, वो मिलेगा 240 mm का। वहीं पर अगर आप ड्रम में लेते हो तो आपको जो नॉर्मल डायमीटर रहता है वो रहेगा। तो यहाँ पर ओवरऑल गाड़ी की जो है पूरी की पूरी अपीयरेंस बहुत ही अच्छी लगती है एंड ओवरऑल लुक गाड़ी का जो है बहुत ही प्यारा जो है एफआई के साथ एंड बी एस सिक्स के साथ आया है। अब बात कर लेते हैं इसकी प्राइसिंग को, जो कि मेन प्राइसिंग बहुत बड़ी चीज़ होती है। तो यहाँ पर मैं एक्स शोरूम प्राइस अगर ड्रम की वेरिएंट की बात करूँ तो यहाँ पर आपको sixty nine thousand seven hundred and fifty rupees ex showroom Delhi के हिसाब से प्राइसिंग है गाड़ी की। Hero Glamour 125 F I B S six disc की बात करूँ तो मैं यहाँ पर आपको इसकी एक शोरूम प्राइस है seventy three thousand two hundred and fifty rupees, मतलब कि आपको एक अच्छा खासा जो है प्राइस डिफरेंस देखने को मिलेगा ड्रम एंड आपका डिस्क में। सिर्फ यही अंतर है जो कि आपका डिस्क है उसकी थोड़ी सी प्राइसिंग ज़्यादा है एंड अगर आप वहीं पर ड्रम में लेते हो गाड़ी को तो ये आपके ऊपर चॉइस है।
सो इसी के साथ दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिली होगी एंड वीडियो में बहुत ज़्यादा मजा आएगा। वीडियो में तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाना एंड मुझे INSTAGRAM पे फॉलो कर लेना, technical Bhopal official user name आपको नजर आ रहा होगा एंड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.